नमस्कार, मैं हूं अनीता और आप देख रहे हैं मैं भी भारत का न्यूज बुलेटिन आदिवासी डेली। आज के बुलेटिन में आपको दिखाएंगे पश्चिम बंगाल में पंचायत चुनाव से पहले ममता बनर्जी का बड़ा दांव, मध्य प्रदेश में क्यों पुलिस और प्रशासन से नाराज हैं आदिवासी, और बोर्ड परीक्षाओं में आदिवासी बच्चों का कैसा रहा प्रदर्शन। MBB POLL में मेघालय के बीजेपी नेता के बयान पर करेंगे चर्चा और अस्मिता और अधिकार में बताएंगे ओडिशा की मांकड़िया जनजाति के बारे में। तो शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ। पंचायत चुनाव से पहले ममता बनर्जी का बड़ा दाव, सरना धर्म को मान्यता और कुर्मी समुदाय की मांग का किया समर्थन। मध्य प्रदेश में आदिवासियों ने रोका राज्यपाल का रास्ता, नहीं मिलने पर जताई नाराजगी। सीबीएसई के मुकाबले स्टेट बोर्ड में आदिवासी छात्रों का खराब प्रदर्शन, पढ़ाई के दौरान करते हैं मुश्किलों का सामना। मेघालय में आखिरी चरण में चुनाव प्रचार, तुरा सीट पर टक्कर के लिए तैयार भी। MBB POLL में बीजेपी नेता के क्षेत्रीय पार्टियों को गैर आदिवासियों से वोट नहीं मांगना चाहिए के बयान पर करेंगे चर्चा। और अब खबरें विस्तार से। आज के बुलेटिन की शुरुआत करते हैं बड़ी खबर से, और खबर है पश्चिम बंगाल से। पश्चिम बंगाल में आगामी पंचायत चुनावों को देखते हुए मुख्यमंत्री ममता बनर्जी सक्रिय हो गई हैं। मुख्यमंत्री इन दिनों ग्रामीण इलाकों में लगातार कार्यक्रम कर रही हैं। गुरुवार को पश्चिम मिदनापुर में एक सार्वजनिक लाभ वितरण कार्यक्रम में मुख्यमंत्री ने कहा कि उन्होंने जनगणना में सरना को धार्मिक कोड के रूप में मान्यता देने के लिए केंद्र को पत्र लिखा है। देश में आदिवासी समुदायों की लंबे समय से ये मांग रही है कि सरना धर्म को मान्यता दी जाए। ऐसे में ममता बनर्जी का ये कदम पंचायत चुनाव से पहले राज्य की आदिवासी आबादी को लुभाने के तौर पर देखा जा रहा है। मुख्यमंत्री ने कहा, हमने सरना धर्म की मान्यता के लिए आपकी मांग के साथ केंद्र सरकार को एक पत्र लिखा है। हम मान्यता चाहते हैं क्योंकि ये लोगों की भावना है। हम आपकी मांग का पूरा समर्थन करते हैं। इतना ही नहीं, मुख्यमंत्री ने यह भी बताया कि उन्होंने कुर्मी समुदाय की एक विशेष मांग का भी समर्थन करते हुए केंद्र को पत्र लिखा है। हालांकि ममता बनर्जी ने अपने भाषण में कुर्मी समुदाय की मांग को स्पष्ट नहीं किया है, लेकिन पिछड़ा समुदाय लंबे समय से केंद्र से मांग कर रहा है कि उन्हें अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल किया जाए। खबरों के मुताबिक जंगल महल के जिलों पश्चिमी मिदनापुर, झारग्राम, बांकुड़ा और पुरुलिया के हर चुनाव में ये समुदाय निर्णायक भूमिका निभाते हैं। इतना ही नहीं, आदिवासी और कुर्मी समुदाय जंगल महल के चार जिलों की 40 विधानसभा सीटों के भाग्य का फैसला करते हैं।
दरअसल पश्चिम बंगाल में मई में पंचायत चुनाव होने की संभावना है। 2018 के पंचायत चुनावों में बीजेपी ने 100 पंचायतों पर कब्जा कर लिया था और 2019 में कुर्मी और आदिवासियों के वर्चस्व वाले क्षेत्र की छह लोकसभा सीटों में से पांच पर जीत हासिल की थी। लेकिन 2021 के विधानसभा चुनाव में बीजेपी को करारा झटका लगा था और पार्टी को 40 में से केवल 16 सीटों पर ही जीत मिली थी। 2011 की जनगणना के मुताबिक बंगाल में आदिवासियों की संख्या 50 लाख के करीब है, यानी राज्य की आबादी का लगभग 5.8 प्रतिशत। वहीं कुर्मी आबादी लगभग 5 लाख होने का अनुमान है और ये जंगल महल, मालदा, मुर्शिदाबाद और दक्षिण दिनाजपुर में फैली हुई हैं। बता दें, हाल के दिनों में कुर्मी समुदाय ने एसटी टैग की मांग को लेकर जंगल महल में प्रदर्शन किया था। समुदाय ने रेलवे ट्रैक और सड़कों को बाधित कर दिया था। एक तरफ जहां कुर्मी समुदाय अनुसूचित जनजाति का दर्जा पाने की मांग को लेकर आंदोलन तेज कर रहा है, तो वहीं कुछ आदिवासी संगठन इस मांग का विरोध कर रहे हैं। इसका सबसे ज्यादा असर झारखंड में देखने को मिल रहा है, जहां सभी आदिवासी संगठन कुर्मी की मांग के खिलाफ कई बार सड़कों पर उतर चुके हैं। और अब पश्चिम बंगाल से चलते हैं मध्य प्रदेश। राज्य के बुरहानपुर में जय आदिवासी युवा शक्ति पार्टी के सदस्यों ने पुलिस और प्रशासन के खिलाफ रोष जताया है। दरअसल राज्य के राज्यपाल मंगूभाई पटेल कई कार्यक्रमों में हिस्सा लेने के लिए बुधवार को बुरहानपुर पहुंचे थे, जहां उनके सड़क मार्ग में जयस कार्यकर्ता और आदिवासी अपनी समस्याओं को लेकर बैठे थे। दरअसल ये लोग राज्यपाल से मिलकर उन्हें जिले में हो रही अवैध वन कटाई और आदिवासी बच्चों की शिक्षा से जुड़ी समस्याओं पर अपनी बात रखना चाहते थे, लेकिन जैसे ही इसकी जानकारी पुलिस और प्रशासन को मिली तो उन्होंने इन लोगों को वहां से हटाने की कोशिश की। इससे नाराज 50 से ज्यादा आदिवासियों ने राज्यपाल के गुजरने वाले मार्ग पर बैठकर हंगामा किया, साथ ही जमकर नारेबाजी भी की। हालांकि इन लोगों को राज्यपाल से नहीं मिलने दिया गया, जिसके बाद जयस कार्यकर्ताओं और आदिवासी समुदाय ने इस पर रोष जताया है। आदिवासियों का कहना है कि नेपानगर में अवैध तरीके से जंगलों की कटाई हो रही है, लेकिन इसे रोकने वाला कोई नहीं है। वहीं गांव के स्कूल में बच्चों की शिक्षा के लिए कोई इंतजाम नहीं है, लेकिन ना तो विधायक, ना सांसद और ना ही मुख्यमंत्री हमारी समस्याओं को कोई सुनने वाला नहीं है। ऐसे में ये लोग राज्यपाल के संज्ञान में ये मामले लाना चाहते थे। और अब मध्य प्रदेश से चलते हैं मेघालय। राज्य में 27 फरवरी को होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले प्रचार आखिरी चरण में है। बीजेपी के अभियान को अंतिम रूप देने के लिए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने गुरुवार को राज्य का दौरा किया। वहीं अगले हफ्ते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राज्य की यात्रा पर होंगे।
दोनों नेता चुनाव प्रचार में तुरा क्षेत्र में पूरा जोर लगाएंगे। तुरा वर्तमान मुख्यमंत्री और नेशनल पीपुल्स पार्टी यानी एनपीपी के अध्यक्ष कोनराड संगमा के साथ साथ पूर्व मुख्यमंत्री मुकुल संगमा की सीट है। जहां एक तरफ अमित शाह फिलहाल तुरा में चुनाव प्रचार कर रहे हैं, तो वहीं 24 फरवरी को प्रधानमंत्री मोदी मेघालय पहुंचेंगे और तुरा में एक रैली और शिलोंग शहर में एक रोड शो करेंगे। तुरा संगमा का गढ़ माना जाता है और गारो जनजाति का घर। आपको बता दें, गारो हिल्स में 24 विधानसभा सीटें हैं। ऐसे में बीजेपी ईसाई बहुल राज्य मेघालय में न केवल अपनी सीटों की संख्या और वोट शेयर बढ़ाने बल्कि अपना मुख्यमंत्री स्थापित करने की भी कोशिश कर रही है। सूत्रों का कहना है कि पार्टी को 6 से 7 सीटों पर जीत का भरोसा है। 2018 के विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने 60 सीटों में से 47 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे थे, लेकिन तब पार्टी सिर्फ 2 सीटों पर ही जीत दर्ज कर पाई थी। लेकिन इस साल पार्टी ने सभी 60 सीटों पर उम्मीदवारों को मैदान में उतारा है। और अब बात करते हैं आदिवासी छात्रों की पढ़ाई के बारे में। पढ़ाई में आदिवासी समुदाय के बच्चों को आम बच्चों से ज़्यादा मेहनत और संघर्ष करना पड़ता है। खासकर बोर्ड परीक्षाओं में इन बच्चों को कई तरह की मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। एक रिपोर्ट के मुताबिक मध्य प्रदेश में अनुसूचित जनजाति के आधे से भी कम यानी उनचास दशमलव पाँच चार प्रतिशत उम्मीदवारों ने ही साल 2020 में राज्य बोर्ड कक्षा 10 की परीक्षा पास की है, जबकि त्रिपुरा बोर्ड के लिए तो ये आंकड़ा और भी बुरा है। त्रिपुरा में मात्र तिरालीस दशमलव छह छह प्रतिशत आदिवासी बच्चे पास हो पाए हैं। संसद के बजट सत्र के दौरान आदिवासी मामलों के मंत्रालय ने राज्यसभा के साथ ही डेटा साझा किया है, जिससे ये जानकारी मिली है। इस डेटा के मुताबिक बड़ी जनजातीय आबादी वाले कई राज्यों में कक्षा 10 की बोर्ड परीक्षा उत्तीर्ण करने वालों की संख्या 50% के आसपास ही है। जैसे गुजरात में 55%, असम में सत्तावन दशमलव नौ प्रतिशत और मेघालय में बावन दशमलव छह आठ प्रतिशत आदिवासी बच्चे पास हुए हैं। इसी तरह कक्षा 12वीं में कर्नाटक बोर्ड में अनुसूचित जनजाति के अट्ठावन दशमलव सात चार प्रतिशत छात्रों ने परीक्षा पास की, जबकि त्रिपुरा में उनसठ प्रतिशत, केरल में तिरसठ दशमलव चार चार प्रतिशत और ओडिशा में चौंसठ दशमलव पाँच प्रतिशत छात्र छात्राओं ने ये परीक्षाएं पास की थी। मंत्रालय के आंकड़ों से ये भी पता चला है कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी सीबीएसई से संबंधित स्कूलों में भाग लेने वाले आदिवासी छात्रों ने साल 2020 में कक्षा 10 के साथ-साथ कक्षा 12 में राज्य बोर्डों की तुलना में काफी बेहतर प्रदर्शन किया है। इस दौरान कक्षा 10 में सतासी प्रतिशत और 12वीं में छियासी प्रतिशत बच्चे पास हुए।
तेलंगाना एकमात्र ऐसा राज्य है जहां 2020 में 100% आदिवासी छात्रों ने कक्षा 10 और 12 दोनों को पास किया है। रिपोर्ट के मुताबिक ये आंकड़े साल 2020 के हैं, जब कोविड 19 महामारी फैली थी और कई बोर्ड परीक्षाएं रद्द कर दी गई थी या उनका मूल्यांकन पैटर्न बदल दिया गया था। अपने दूसरे सेगमेंट MBB POLL में आज हमने मैं भी भारत के यूट्यूब चैनल पर आपसे एक सवाल किया था। वो सवाल था, मेघालय में बीजेपी नेता ने कहा है कि आदिवासी या क्षेत्रीय पार्टियों को गैर आदिवासियों से वोट नहीं मांगना चाहिए। उन्होंने इसे पाखंड बताया है। क्या आप इस बात से सहमत हैं? इस सवाल के जवाब में हमने आपको तीन ऑप्शन दिए थे। इसमें सबसे ज्यादा यानी 60% लोगों ने इससे सहमति जताई है। वहीं 36% लोगों ने बीजेपी नेता की बात को सही ठहराया है, जबकि 4% लोगों ने पता नहीं का ऑप्शन चुना। लेकिन हमने ये सवाल क्यों पूछा था? मेघालय में विधानसभा चुनाव के लिए चुनाव प्रचार चल रहा है। इस बीच बीजेपी के प्रवक्ता और उत्तरी शिलोंग से उम्मीदवार मरिया होम खरकोंग ने राज्य के क्षेत्रीय दलों की आलोचना की और उन्हें पाखंडी बताया। बीजेपी नेता ने कहा कि क्षेत्रीय दलों को गैर आदिवासियों और अन्य समुदायों से वोट नहीं मांगना चाहिए, क्योंकि उनका संगठन उन्हें गैर आदिवासियों को सदस्य बनाने की अनुमति नहीं देता। खरकोंग ने कहा कि क्षेत्रीय दलों का अलग तरह का संविधान और एजेंडा होता है। उनके लिए केवल स्थानीय और आदिवासी लोग ही सब कुछ हैं। उनका एजेंडा किसी और के लिए नहीं, बल्कि इन्हीं लोगों तक सीमित होता है। बीजेपी नेता के इस बयान को अलग-अलग संदर्भ में देखा जा सकता है। अगर चुनाव के मद्देनजर बात करें तो पूर्वोत्तर भारत के दो राज्यों त्रिपुरा और मेघालय के विधानसभा चुनाव में बीजेपी को क्षेत्रीय आदिवासी पार्टियों से कड़ी टक्कर मिल रही है, चाहे वो त्रिपुरा में टिपरा मोथा हो या मेघालय में एनपीपी और बाकी पार्टियां। खुद खरकोंग जिस सीट से चुनाव लड़ रहे हैं उस सीट पर आधे मतदाता अल्पसंख्यक गैर आदिवासी है, लेकिन ये सीट अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित है। इस सीट पर 8 उम्मीदवारों के बीच चुनावी जंग होनी है। ऐसे में बीजेपी नेता का भाग्य अल्पसंख्यक वोटों पर निर्भर करता है। मेघालय एक आदिवासी बहुल राज्य है। यहाँ 90% आबादी आदिवासी समुदाय से है। ऐसे में बीजेपी चुनावों को देखते हुए राज्य के सभी गैर आदिवासियों को लुभाने की कोशिश कर रही है, जिससे आदिवासियों के बीच क्षेत्रीय पार्टियों का वोट बट जाए और बीजेपी को इससे चुनावी लाभ मिले। लेकिन अगर राष्ट्रीय स्तर पर बात करें तो बीजेपी नेता का यह बयान पार्टी को मुश्किलों में डाल सकता है। एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार आदिवासियों के बारे में चर्चा कर रहे हैं। भारत की आज़ादी की लड़ाई में आदिवासी नायकों के योगदान को महत्व देने का वादा किया गया। बिरसा मुंडा की जयंती को जनजाति गौरव दिवस घोषित कर दिया गया।
इतना ही नहीं, इस बार के बजट में भी आदिवासियों के लिए बड़ी घोषणाएं की गई। बार बार प्रधानमंत्री मोदी देश में आदिवासियों को मुख्य धारा में जोड़ने और उनके विकास का दावा करते रहे हैं, लेकिन अब बीजेपी नेता के इस बयान से आदिवासियों को लेकर पार्टी की मंशा और सोच पर सवाल उठ सकते हैं। वहीं क्षेत्रीय पार्टियों के संदर्भ में देखा जाए तो कई राज्यों में और खासकर पूर्वोत्तर में बीजेपी क्षेत्रीय दलों के साथ गठबंधन सरकार का हिस्सा है, लेकिन पार्टी पर ये आरोप हमेशा लगता रहा है कि उसने इन राज्यों में क्षेत्रीय दलों को नष्ट कर दिया है। बीजेपी इन पार्टियों पर हावी हो जाती है। अपने तीसरे और आखिरी सेगमेंट अस्मिता और अधिकार में आज आपको बताएंगे ओडिशा की मांकड़िया जनजाति के बारे में। झारखंड, पश्चिम बंगाल और कई दूसरे राज्यों में जिन आदिवासियों को बिरहोर कहा जाता है, उन्हें ही ओडिशा में मांकड़िया बुलाते हैं। 2011 की जनगणना के मुताबिक मानकड़िया की कुल आबादी 2222 है। मांकड़िया आदिवासी गुजर बसर के लिए रस्सी बनाने का काम करते हैं। रस्सी बनाने में माहिर ये आदिवासी जंगल में मिलने वाली बेलों की छाल उतारकर उससे रस्सी बनाते हैं। इन आदिवासियों को प्रशासन की तरफ से कभी सियाल लता से बैग जैसी चीज़ें बनाने की ट्रेनिंग दी गई थी, लेकिन इन बैगों की मांग शायद बाजार में है नहीं, इसलिए इन बैग्स को बनाने में और ट्रेनिंग लेने में उनमें कोई उत्साह नज़र नहीं आता है। ये जनजाति एक घुमंतु जनजाति है, लेकिन आमतौर पर ये अपना डेरा जंगलों में उन जगहों पर डालते हैं जहां से खेती किसानी करने वाले लोग बहुत दूर ना हो। इसकी वजह थी कि वो अपनी बनाई रस्सी और दूसरी वन उपज इन लोगों को बेच सके। इन रस्सियों के खरीदार जंगल के आसपास का खेतीहर समुदाय था। इन रस्सियों के बदले वो किसानों से धान या ज़रूरत की दूसरी चीज़ें लेते थे। लेकिन अब इन लोगों को सरकार ने जंगल से निकालकर इंदिरा आवास योजना में एक छोटे कमरे का घर दे दिया है, जिसमें संपत्ति के नाम पर खाना बनाने के लिए दो बर्तन और चूल्हा मिलता है। ऐसे में इन आदिवासियों में ना कोई आकांक्षा नजर आती है, ना ही जीने की कुछ खास वजह। सरकार ने बिरहोर या मांकड़िया को पीवीटीजी की श्रेणी में रखा है। इसका मतलब ये है कि मांकड़िया जनजाति के प्रति सरकार और समाज को बेहद संवेदनशील होने की ज़रूरत है, नहीं तो इनका वजूद खतरे में पड़ जाएगा। और ये था आज का हमारा आदिवासी डेली बुलेटिन। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर हमें मिस कॉल दें। इसके साथ ही अगर आप कोई सुझाव हमें भेजना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर ज़रूर करें और मैं भी भारत के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।